जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। Jharkhand Police कांस्टेबल का अगर आप फॉर्म भर दिए हो, चाहे आप मेल हो चाहे फीमेल हो, दोनों के लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। सबसे पहले मैं वीडियो को शुरुआत करता हूं कि इसका फिजिकल कब से कंडक्ट करवाया जाएगा, क्योंकि फिजिकल में आप सभी का 10 किलोमीटर रनिंग होने वाला है, जो कि एक घंटे के अंदर आप सभी को क्वालिफाई करना होता है। आखिर अगर आप सभी रनिंग की तैयारी नहीं कर रहे हो तो आगे आपको पता चल जाएगा कि आखिर फिजिकल में आप सभी रनिंग कैसे पास करोगे। अब हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में Jharkhand Police कांस्टेबल के फिजिकल कंडक्ट ना होने से पहले ही यहाँ पर काफ़ी सारे अखबार की कटिंग यहाँ पे वायरल हो रही है, जिसमें बताया जा रहा है कि आप सबके रनिंग के समय यहाँ पर इस बार चिप सिस्टम नहीं लगाया जाएगा। आप सबको अपना राउंड जो है उसे खुद से ही गिनना पड़ेगा। आप सभी अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये पेपर कटिंग पहले ही वायरल हो रहा था, लेकिन मैं आप सबको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ। सरकार ने पुलिस बहाली में दौड़ की, ध्यान दीजिएगा, दौड़ के शामिल अभ्यर्थी में यहाँ पे जो चिप लगाया जाता है उसे अनिवार्यता जो है वो ख़त्म कर दिया गया। ठीक है, अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या क्रिएट हो रही है, यहाँ पर 19 से 20 लाख समथिंग फॉर्म अप्लाई हुआ है, तो इतने बच्चों का फिजिकल करवाना और प्लस में इन सभी के पैर में चिप लगाना अपने आप में बड़ी बात है। ये कारण भी हो सकता है चिप वाली व्यवस्था खत्म करने का। और ज़्यादातर चांसेस सही बन रहे हैं कि आप सबका जो रनिंग होगा वो ग्राउंड में यहाँ पर करवाया जाए। ग्राउंड में आप सभी को 10 किलोमीटर रनिंग करना अपने आप में एक बड़ी बात होती है। खास करके आप सभी अगर घर पर प्रैक्टिस कर रहे हो तो ग्राउंड में ही करिएगा, क्योंकि आप सबकी रनिंग यहाँ पे ग्राउंड में ही करवाई जा सकती है। नेक्स्ट पेपर कटिंग है जो कि वायरल हो रहा है, Jharkhand Police कांस्टेबल लाखों फॉर्म रिजेक्ट, भर्ती बोर्ड ने जारी की निरस्त फॉर्म की सूची। तो आप सभी को बता दें पेपर कटिंग में क्या कुछ शामिल हो सकता है इसे कोई जान नहीं सकता, और क्या कुछ यहाँ पे वायरल हो जाए कुछ समझ नहीं आता। ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पे करेक्ट किया जा रहा है निरस्त फॉर्म की सूची। यहाँ पे कोई भी फॉर्म की सूची वगैरह नहीं जारी हुआ है। ठीक है, लेकिन केवल यहाँ पे फॉर्म जो है रिजेक्ट हो रहे हैं, ये चीज़ें बिल्कुल सही है। अब एडमिट कार्ड जब डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, जिनका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं होगा उन सब के सामने लिख कर आएगा फॉर्म रिजेक्ट। अगर फॉर्म उन सब के सामने लिख के आता है रिजेक्ट हो गया, तो किसी भी कंडीशन में Jharkhand Police भर्ती में शामिल नहीं हो सकते। अगर आप सभी ने फॉर्म भरते समय फोटो सिग्नेचर अपलोड करने में गलती कर दी है तो आप सभी का यहाँ पे इस कंडीशन में फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। इसलिए आप सभी बिल्कुल परेशान ना होइए। अगर आप इसका फॉर्म भर दिए हो तो अपने फिजिकल की तैयारी को आप सभी जोड़ दीजिए। रन हाइट आप सबकी यहाँ पे 160 सेंटीमीटर मांगी गई है और यहाँ पे लगभग लगभग बच्चे 160 सेंटीमीटर हाइट जो है उसे पूरा कर ही लेंगे। लेकिन मेन यहाँ पे जो बात फंसती है वो आके आती है रनिंग में। रनिंग यहाँ पे 10 किलोमीटर रनिंग है। अगर आप सबकी यहाँ पे कैपेसिटी रहेगी तभी आप सभी 10 किलोमीटर रनिंग एक घंटे के अंदर पूरा कर सकते हो, अन्यथा पूरा नहीं कर पाओगे। बात रही फिजिकल को लेकर के आखिर फिजिकल इसका कब से शुरू हो सकता है, तो मैं आप सभी को जानकारी के लिए बता दूं, फिजिकल आप सभी का यहाँ पे अप्रैल के मंथ में होने की अभी भी पूरी पूरी संभावना है। आप अप्रैल के मंथ को ही लेकर यहाँ पे अपनी तैयारी को जोड़ दीजिए। अप्रैल के लास्ट वीक से यहाँ पे फिजिकल शुरू हो सकता है। अभी की लेटेस्ट अपडेट जो इसे हमको मिलती है, हम आप सबके लिए वीडियोस बनाते हैं ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हमारे Telegram Channel से जुड़ जाइएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी को हमारे Telegram Channel का लिंक दिया है, आप सभी जाकर हमारे Telegram Channel जुड़ जाइए। उस पर मैं आप सभी को सारी भर्ती जानकारी हमेशा देता रहता हूं। अब हम बात कर लेते हैं इस वीडियो में कि आखिर अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं jharkhand police constable की, तो आप सभी को यहाँ पे अपने रिटन एग्जाम की भी तैयारी लगातार करते रहना है। फिजिकल आप सभी का अप्रैल के लास्ट वीक में यहाँ पे शुरू होने की संभावना बताई जा रही है। जिस प्रकार से यहाँ पर फिजिकल को लेकर ही बात की जा रही है, तभी यहाँ पे आप सबके जो पैर में दौड़ते समय चिप लगाया जाएगा वो भी अब निरस्त कर दिया गया है, चिप वगैरह नहीं लगाया जाएगा। अगर आपकी रनिंग यहाँ पे ग्राउंड में होती है तो ग्राउंड में आप सबको यहाँ पे खुद से अपना चक्कर गिनना होगा, नहीं तो एक घंटा जैसे पूरा हो जाएगा तो यहाँ पर सभी को रोक लेंगे और आप सबको यहाँ पे मतलब वहाँ पे राउंड वो लोग खुद गिनेंगे, लेकिन आपको भी यहाँ पे गिनना अनिवार्य होगा। आप गिनेंगे तभी आपको पता चलेगा कि हमने कितना चक्कर यहाँ पे लगाया है। और राउंड यहाँ का मतलब ये नहीं है कि आप सबका राउंड होगा, बहुत जगह आप सभी देखे होंगे कि ऐसे ही रोड गया होगा, फिर ये रोड ऐसे ही घूम जाता होगा, फिर रोड ऐसे घूम के फिर ये ऐसे होके ऐसे आ जाता होगा। इस कंडीशन में भी आप सबकी यहाँ पे रनिंग को करवाया जा सकता है, क्योंकि आप सभी जानते होंगे कहीं भी अगर कैंप एरिया में आप सभी गए होंगे तो आपको लगा होगा कि यहाँ पे जो बगल बगल से रोड निकला होता है उस रोड पर भी आप सबकी यहाँ पे रनिंग करवाई जा सकती है। तो इसलिए आप सभी यहाँ पे अपनी रनिंग के प्रैक्टिस जो है, चाहे रोड हो चाहे ग्राउंड हो, कहीं भी अगर करवाया जाए तो आप सभी रनिंग को क्वालिफाई जरूर करिएगा। ये सारी चीज़ आपके साथ यहाँ पर होने वाला है। चेस्ट आप सभी के यहाँ पे 80 सेंटीमीटर प्लस होना चाहिए, आप सभी फिजिकल क्वालिफाई कर जाओगे, अन्यथा फिजिकल में और कुछ नहीं मांगा जाएगा। अब यहाँ पर बात आती है फिजिकल के बाद मेडिकल होगा या फिर आप सभी का एग्जाम होगा। तो आपको बता दें फिजिकल के बाद आप सभी को यहाँ पर रिटन एग्जाम से गुजरना पड़ेगा। भले ही नोटिफिकेशन में लिखा गया है कि फिजिकल के बाद आप सभी का मेडिकल होगा, लेकिन मेडिकल में कितने बच्चों को बुलाएंगे, किस आधार पर बुलाएंगे, इसलिए उनको यहाँ पर ये चीज़ें कैंसिल करके सेकेंड एग्जामिनेशन में आप सभी को यहाँ पर एग्जाम से ही गुजरना पड़ेगा। ये चीज़ें आप सभी लास्ट तक देख लीजिएगा, यही आपके साथ यहाँ पर होने वाला है। जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसी तरह हमेशा अपडेट पाने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक शानदार अपडेट। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।